Hello, good morning all of you. Today I will discuss about horticulture importance and scope. So let's start. यदि बात करें 2018 के नेशनल Horticulture बोर्ड के अनुसार Horticulture क्रॉप प्रोडक्शन की तो तीन सौ ग्यारह दशमलव सात एक मिलियन टन उत्पादन पच्चीस दशमलव चार तीन मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल में रहा, जिसमें वेजिटेबल प्रोडक्शन एक सौ चौरासी दशमलव चार मिलियन टन, दस दशमलव दो छः मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र में तथा फ्रूट प्रोडक्शन सत्तानबे दशमलव तीन पाँच मिलियन टन रहा। यदि बात करें 2019-20 के एस्टिमेटेड अर्थात अनुमानित उत्पादन की तो तीन सौ बीस दशमलव चार आठ मिलियन टन का अनुमान है। भारत का सब्जी एवं फल उत्पादन में चीन के बाद दूसरा स्थान है। Mango, banana, coconut, cashew nut, papaya, pomegranate का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है। यदि बात उत्पादकता प्रोडक्टिविटी की करें तो grapes, banana, cassava, pea, papaya आदि का स्थान आता है। भारत स्पाइसेस का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश है। Horticulture क्रॉप्स का उत्पादन लगातार बढ़ने से उपभोग निर्यात भी बढ़ रहा है। नई नई प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लग रही हैं, जिसके कारण Horticulture का scope भी लगातार बढ़ रहा है। Horticulture क्रॉप्स में फल एवं सब्जी के बाद फूलों का भी उपयोग आजकल शहरों में काफ़ी तेज़ी से देखने को मिलता है, जिसके कारण आज फूलों की खेती भी भारत में बड़े पैमाने पर होने लगी है। Horticulture क्रॉप्स का दूसरा पोटेंशियल सेक्टर प्लांटेशन क्रॉप का है, जो अधिक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन क्रिएट करता है। कोकोनट केरल की इकोनॉमी में बहुत बड़ा योगदान करता है। कोकोनट के कारण ही केरल का नाम पड़ा। कोकोनट को मलयालम भाषा में केरा के नाम से जानते हैं, जिसके कारण केरा से केरल नाम पड़ गया। आइए Horticulture के scope और इम्पोर्टेंस को विभिन्न हेडिंग्स के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं। तो पहला पॉइंट है हमारा income generation. Horticulture crops specially fruits, vegetable, plantation crop cereal crops की तुलना में अधिक उत्पादन देती हैं, जबकि स्पाइसेस, मेडिसिनल, एरोमेटिक और फ्लावर क्रॉप्स का उत्पादन तो कम है, लेकिन ये अधिक महँगी होती हैं, अर्थात Horticulture क्रॉप्स से अधिक उत्पादन के साथ साथ अधिक इनकम भी प्राप्त होती रहती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का आता है। Horticulture क्रॉप्स में अधिक लेबर की आवश्यकता होती है क्योंकि Horticulture क्रॉप्स में सीरियल क्रॉप्स की अपेक्षा अधिक सघन देखभाल, cultural operation, harvesting, packaging, marketing, storage और प्रोसेसिंग की आवश्यकता होती है। एक हेक्टेयर फ्रूट क्रॉप्स में लगभग प्रतिवर्ष 860 मैन डेज की आवश्यकता होती है। वहीं बात करें सीरियल क्रॉप्स में तो 143 मैन डेज की आवश्यकता प्रतिवर्ष होती है। कुछ फसलें जैसे ग्रेप्स, बनाना और पाइनएप्पल में अधिक लेबर लगभग एक हज़ार से ढाई हज़ार मैन डेज की आवश्यकता प्रतिवर्ष पड़ जाती है क्योंकि इसमें कल्चरल ऑपरेशन अधिक करना पड़ता है। वहीं कैशू इंडस्ट्री अकेले साढ़े पाँच लाख लोगों को प्रतिवर्ष रोज़गार देती है। Next point industrial development. Horticulture plants या उसका प्रोडक्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंडस्ट्री में ज़रूर जाता है। सभी प्लांटेशन क्राफ्ट जैसे tea, coffee, rubber, cardamom, coconut, oil palm आदि की इंडस्ट्री में ही प्रोसेसिंग होती है। Indoor pot plants, bulbous plant, orchid आदि पौधों की मार्केटिंग वैल्यू अधिक है। मेडिसिनल प्लांट जैसे डायोस्कोरिया, सेना, ऑकिमम, बुच, एलोय, चित्रक, अश्वगंधा, इसबगोल, सर्पगंधा, मुसली, खास, काला जीरा, पिपली आदि अधिक मात्रा में थेराप्यूटिकल इंडस्ट्री में आवश्यकता होती है। Aromatic plants like rose, jasmine, tuberose, sandal, खस आदि की परफ्यूमरी इंडस्ट्री में अधिक आवश्यकता होती है। साबुन, शैम्पू, क्रीम, लोशन आदि प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट पर ही अधिक डिपेंड करते हैं। अगला पॉइंट हमारा रिलीजियस एंड सेक्रेड वैल्यू का आता है। Many plants for like leaves, flower, fruits आदि को धार्मिक स्थलों पर या सेरेमनीज में प्रयोग किया जाता है। मैंगो लीफ को झालर के रूप में सजावट करते हैं। एंट्रेंस गेट पर केले की पत्ती या केले का पेड़ लगा देते हैं। आजकल शादियों में फूलों एवं केले के पौधे का प्रयोग अधिक हो रहा है। मंदिरों में फूल चढ़ाए जाते हैं। शिवलिंग पर बेल की पत्ती चढ़ाने की परंपरा है। अगला हमारा पॉइंट फूड वैल्यू है। कुछ फल जैसे बनाना और सब्जी जैसे पोटैटो और स्वीट पोटैटो में अधिक carbohydrate, almond, walnut, cashew nut में फैट और प्रोटीन अधिक पाई जाती है। कुछ स्थानों पर बनाना और स्वीट पोटैटो को स्टेबल फूड अर्थात मुख्य भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं। अगला हमारा पॉइंट है न्यूट्रिशनल वैल्यू।
फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में अधिक विटामिन एवं खनिज लवण होने के कारण प्रोडक्टिव फ़ूड के नाम से जानते हैं। आईसीएमआर अर्थात Indian Council of Medical Research के अनुसार 120 ग्राम फ्रूट्स और 300 ग्राम सब्ज़ी, जिसमें 125 ग्राम लीफी वेजिटेबल, 100 gram roots and tuber vegetable और 75 ग्राम अन्य सब्ज़ियाँ प्रतिदिन प्रति व्यक्ति को खानी चाहिए। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को फल एवं सब्जियों की आवश्यकता अधिक होती है एवं प्रत्येक व्यक्ति को अधिक फल एवं सब्जियों को अपने खाने में अवश्य प्रयोग करना चाहिए। आइए हम फल एवं सब्जियों में पोषक तत्वों की मात्रा जानते हैं। पहले बात विटामिन ई ए की करें तो मैंगो में अड़तालीस सौ international unit per hundred gram, beet leaf में नौ हज़ार सात सौ सत्तर international unit per hundred gram, papaya में दो हज़ार बीस international unit per hundred gram, spinach leaf में तिरानवे सौ इंटरनेशनल यूनिट पर हंड्रेड ग्राम पाई जाती है। इसके अतिरिक्त mustard leaf, colocasia leaf, carrot, coriander leaf, drumstick leaf, fenugreek leaf में भी विटामिन ए अधिक मात्रा में पाया जाता है। यदि बात करें विटामिन बी वन की तो कैश्यू नट में 630 milligram per 100 gram fruits, walnut में 450 milligram per 100 gram fruit, apricot जो कि ड्राई है उसमें 217 milligram per 100 gram fruit. इसके अतिरिक्त चिली, कोलोकेसिया लीफ, टोमेटो आदि में भी विटामिन बी वन अधिक मात्रा में पाया जाता है। यदि बात करें विटामिन बी टू की तो बेल में एक हज़ार एक सौ इक्यानवे milligram per hundred gram fruit, papaya में दो सौ पचास milligram per hundred gram fruit, लीची में एक सौ बाईस दशमलव पाँच milligram per hundred gram fruit. इसके अतिरिक्त फेनुग्रीक लीफ, एमरंथस में भी विटामिन बी टू अधिक मात्रा में पाया जाता है। यदि बात करें विटामिन सी की तो इसमें सबसे अधिक बारबाडोस चेरी, जिसमें कि लगभग एक हज़ार से चार हज़ार milligram per hundred gram fruit में पाया जाता है। उसके बाद आंवला, इसमें 600 milligram per hundred gram fruit, guava दो सौ निन्यानवे milligram per hundred gram fruit, lime तिरसठ milligram per hundred gram fruit, drumstick leaf 220 मिलीग्राम पर 100 ग्राम, कोरिएंडर में 135 मिलीग्राम पर 100 ग्राम। इसके अतिरिक्त lemon, chilli, tomato, sweet orange में भी विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट रिचनेस, कार्बोहाइड्रेट एप्रीकॉट में बहत्तर दशमलव आठ एक प्रतिशत, डेट पाम में तिरसठ दशमलव तीन प्रतिशत, करौंदा ड्राई सड़सठ दशमलव एक प्रतिशत, बनाना छत्तीस दशमलव चार प्रतिशत, बेल तीस दशमलव छः प्रतिशत, कस्टर्ड एप्पल तेईस दशमलव नौ प्रतिशत, कैशूनट बाईस दशमलव तीन सात प्रतिशत। इसके अतिरिक्त जामुन, jackfruit, tapioca, sweet potato, potato, curry leaf में भी कार्बोहाइड्रेट अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके बाद बात करें प्रोटीन की तो कैशूनट इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत, आलमंड में बीस दशमलव आठ प्रतिशत, वालनट में पंद्रह दशमलव छः प्रतिशत, पी में सात दशमलव दो ग्राम पर हंड्रेड ग्राम पाया जाता है। इसके अतिरिक्त सभी दलहनी फ़सलों में अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। उसके बाद बात करें फैट की तो सबसे अधिक वालनट में चौंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत, आलमंड में अट्ठावन दशमलव नौ प्रतिशत, कैशू नट में छियालीस दशमलव नौ प्रतिशत, एवोकाडो में बाईस दशमलव आठ प्रतिशत फैट पाया जाता है। इसके बाद बात करें हम फाइबर की तो गुआवा में छः दशमलव नौ प्रतिशत, कैथा में पाँच दशमलव दो प्रतिशत, पोमग्रेनेट में पाँच दशमलव एक प्रतिशत, आंवला में तीन दशमलव चार प्रतिशत, ग्रेप में तीन प्रतिशत, वालनट में दो दशमलव छः प्रतिशत। इसके अतिरिक्त amaranthus, mustard, beet leaf, spinach में भी अधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है। इसके बाद बात करें हम कैल्शियम की तो लीची में ज़ीरो दशमलव दो एक प्रतिशत, करौंदा ड्राई में ज़ीरो दशमलव एक छः प्रतिशत, कैथा में ज़ीरो दशमलव एक तीन प्रतिशत कैल्शियम पाया जाता है। इसके अतिरिक्त coriander leaves, curry leaves, amaranthus, fenugreek leaves, radish leaves में भी प्रचुर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। इसके बाद बात करें हम फास्फोरस की तो कैश्यू नट में ज़ीरो दशमलव चार पाँच प्रतिशत, वालनट में ज़ीरो दशमलव तीन आठ प्रतिशत, लीची में ज़ीरो दशमलव तीन प्रतिशत, कैथा में ज़ीरो दशमलव एक एक प्रतिशत फास्फोरस पाया जाता है।
इसके बाद बात करें आयरन की तो करौंदा ड्राई में सबसे अधिक उनतालीस दशमलव एक प्रतिशत, डेट पाम में दस दशमलव छः प्रतिशत, कैश्यू नट में पाँच प्रतिशत, वॉलनट में चार दशमलव आठ प्रतिशत। इसके अतिरिक्त अगाथी, अमरंथस टेंडर, कोरिएंडर लीफ में भी आयरन अधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट एस्थेटिक वैल्यू छोटे उगते हुए पौधे देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। कुछ राजाओं ने सड़क के किनारे फलों के पौधे जैसे मैंगो, लीची, महुआ, सपोटा, खीरनी को अधिक मात्रा में लगवाया था, जिससे उसकी सौंदर्यता बनी रहे। अक्सर बगीचों में हम विभिन्न रंग बिरंगे पेड़ पौधों को देखते हैं, जिससे मन को काफ़ी शांति मिलती है। विभिन्न प्रकार के पौधे लगाकर पार्क बनाए जाते हैं, जिससे उस स्थान की सुंदरता बन जाती है और उस स्थान पर रहने में काफ़ी खुशी मिलती है। अगला पॉइंट हमारा एक्सपोर्ट वैल्यू। कुछ फल जैसे मैंगो, ग्रेप्स, कुछ सब्ज़ियाँ जैसे ओनियन, पोटैटो और कुछ फूल जैसे रोज़, टूलिप, आर्किड, ग्लैडियोलस को अधिक मात्रा में एक्सपोर्ट करते हैं, जिससे हमें काफ़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा भी प्राप्त होती है। प्लांटेशन एंड स्पाइसेस क्रॉप की बात करें तो जैसे cashew nut, tea, coffee, rubber, areca nut, black pepper, cardamom, ginger, turmeric का भी अधिक मात्रा में निर्यात किया जाता है। यूरोपियन और गल्फ कंट्री मुख्य आयातित देश हैं। इन सब पॉइंट्स के अतिरिक्त Horticulture क्रॉप्स जो ट्री होते हैं, ये वातावरण स्वच्छ रखने का कार्य करते हैं। बर्ड्स, रेप्टाइल या अन्य माइक्रो ऑर्गेनिज्म को शेल्टर प्रदान करते हैं। इसके अतिरिक्त कवि, राइटर लोग अपनी कविताओं को और लेखों को लिखने का कार्य बगीचों के ऊपर या सौंदर्यता के ऊपर विभिन्न प्रकार की कविताएँ देखने को मिलती हैं, जो लिखी गई हैं, प्रोवाइड कराते हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि Horticulture का important और scope काफ़ी बड़ा एवं विस्तृत है। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का प्रेम पूर्वक धन्यवाद। कृपया लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर कीजिए और इसी प्रकार अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए। धन्यवाद।